लाइनेक्स किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? जो लाइनेक्स है ये किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ठीक है। लाइनेक्स क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। Operating system and utility program software के उस वर्ग के हैं जिन्हें डैश कहते हैं, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम और यूटिलिटी प्रोग्राम सॉफ्टवेयर के इनको क्या कहते हैं? इनको बोलते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है, सिस्टम सॉफ्टवेयर बोलते हैं इनको। एस्की का पूर्ण रूप क्या है? जो एस्की है इसका फुल फॉर्म क्या है? इसकी है American standard code for information interchange, ठीक है। ये कंप्यूटर नहीं है, यहाँ पे कोड है, सी ओ डी ई कोड, ठीक है। American standard code for information interchange इसकी फुल फॉर्म है। कितने मेगाबाइट में एक गीगाबाइट होता है? कितने मेगाबाइट का एक गीगाबाइट होता है? वो होता है वन ज़ीरो टू फोर, ठीक है। मेगाबाइट को एम बी से लिखते हैं, megabyte equal to one gigabyte, ठीक है। गीगाबाइट को जी बी से लिखते हैं। डिस्क को सेक्टर और ट्रैकों में विभाजित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ठीक है, जो डिस्क होती है, ठीक है, उसको सेक्टर और ट्रैकों में विभाजित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जैसे मान लो ये डिस्क है, ठीक है, उसमें ऐसे एक और अंदर सर्कल होगा, फिर एक और सर्कल होगा, इसको बोलते हैं, जो से सर्कल है ना, इनको बोलते हैं ट्रैक, ठीक है, ट्रैक। और ऐसे बीच में ऐसे डिवाइड कर देते हैं, ऐसे ऐसे, इनको बोलते हैं सेक्टर, ठीक है। ऐसे डिस्क को डिवाइड किया जाता है। तो इसको जो डिवाइड करने की प्रक्रिया होती है इसको क्या बोलते हैं? फॉर्मेटिंग बोलते हैं। डीवीडी का पूर्ण रूप क्या है? डीवीडी का पूर्ण रूप क्या है? वो है डिजिटल वर्सटाइल डिस्क। कौन सा डिवाइस डेटा और प्रोग्राम के बीच के अंतर समझ सकता है? कौन सा डिवाइस है जो डेटा जो समझ सकता है कि ये डेटा है, ये प्रोग्राम है, वो कौन समझा? माइक्रो प्रोसेसर। निर्माण के समय डिस्क में रिकॉर्ड किया गया कंटेंट जिसको उपयोगकर्ता इरेज या चेंज नहीं कर सकते उसे क्या कहते हैं? जैसे कोई डिस्क हम निर्माण, जब कंपनी निर्माण करती है तो उसमें डेटा लिख दिया जाता है, ठीक है, उस पर लिख दिया जाता है डेटा, उसमें रिकॉर्ड कर दिया जाता है। उसको जो उपभोक्ता होते हैं या यूज़र होते हैं वो उसको इरेज नहीं कर सकते, ना ही चेंज कर सकते हैं। तो उस डिस्क को क्या बोलते हैं? उसको रीड ओनली बोलते हैं, ठीक है, केवल रीड हिंदी में और इंग्लिश में रीड ओनली बोलते हैं। M I M I C R में सी का पूर्ण रूप क्या है? जो एम आई सी आर है इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसका पूर्ण रूप क्या है? इसका मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकग्निशन, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म है। और इसमें सी का क्या मतलब है? वो है करेक्टर।
नीमन में से कौन सा पिन प्रिंटर है? इनमें से कौन सा पिन प्रिंटर है? वो है डॉट मैट्रिक्स, ठीक है। डॉट मैट्रिक्स कौन सा है? पिन प्रिंटर है। एक निब्बल है यहाँ पे, ठीक है, निब्बल है, N I B B L E nibble, ठीक है, निब्बल, निप्पल नहीं है, ठीक है, निब्बल है ये। एक निब्बल में कितने बिट्स होते हैं? एक निब्बल में कितने बिट्स होते हैं? चार बिट होते हैं, ठीक है। एक निब्बल में कितने बिट होते हैं? चार बिट होते हैं। टेक्स्ट की पंक्ति के आरंभ में जाने के लिए डैश की का प्रयोग किया जाता है। जैसे कंप्यूटर पे कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है, ठीक है, जैसे कंप्यूटर पे कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है, जैसे ये लाइनें लिखी हुई हैं टेक्स्ट की, ठीक है, कंप्यूटर पे, और ये टेक्स्ट की एक लाइन है, ये टेक्स्ट की दूसरी लाइन है, ये टेक्स्ट की तीसरी लाइन है। अगर आपको लाइन के स्टार्टिंग में जाना है तो किस की का प्रयोग होगा? वो होगी, वो कौन सी की होगी? होम कीबोर्ड पे आप होम की प्रेस करोगे तो आप इस लाइन के स्टार्ट में आ जाओगे, ठीक है। स्क्रीन पर स्क्रीन पर डिस्प्ले किए गए पिक्सल की संख्या को स्क्रीन डैश कहते हैं, ठीक है। स्क्रीन पे जो पिक्सल दिखते हैं, ठीक है, उनकी संख्या को क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं रेजोल्यूशन, ठीक है। ओसीआर का पूर्ण रूप क्या है? जो ओसीआर है इसका पूर्ण रूप क्या है? इसको बोलते हैं optical character recognition. Optical mouse को सर्वप्रथम किस कंपनी ने बनाया था? ऑप्टिकल माउस को सर्वप्रथम किस कंपनी ने बनाया था? माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया था, ठीक है। जब कोई कंप्यूटर रिपोर्ट प्रिंट करता है तो उसकी आउटपुट को कहते हैं। जैसे कोई कंप्यूटर है उसे हम प्रिंट निकालते हैं, ठीक है, पेज पे प्रिंट आता है लिखा हुआ, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम बोलते हैं हार्ड कॉपी, ठीक है। और और जो कंप्यूटर के अंदर जो दिखता है ना, जो पेज दिखेगा, ठीक है, उसको बोलते हैं सॉफ्ट कॉपी। निम्न में से कौन सा डिवाइस पॉइंटिंग और ड्रॉप डिवाइस है? इनमें से कौन सा पॉइंटिंग और ड्रॉप डिवाइस है? वो माउस को बोलते हैं, ठीक है। माउस को हम पॉइंटिंग और ड्रॉप डिवाइस बोलते हैं। जॉयस्टिक जॉयस्टिक का प्राथमिक तौर पर प्रयोग किसके लिए किया जाता है? जो जॉयस्टिक है इसका प्राथमिक तौर पर प्रयोग किसके लिए किया जाता है? कंप्यूटर गेमिंग के लिए किया जाता है, ठीक है। ऐसे एक लीवर लीवर टाइप लगा होता है इसको, ठीक है, एक इंस्ट्रूमेंट होता है उसको जॉयस्टिक बोलते हैं, उसका लीवर लगा होता है, इसको आगे पीछे टेढ़ा करते हैं गेमिंग खेलने के लिए। कंप्यूटर कंप्यूटर ग्राफिक इमेज और पिक्चर निम्न में से कौन सा डाल सकता है? कंप्यूटर में, ठीक है, कंप्यूटर में जैसे कोई कंप्यूटर है उसमें ग्राफिक, जैसे कोई इमेज, कोई ग्राफ, ठीक है, वो कैसे डाल सकते हैं, किसके थ्रू डाल सकते हैं? एक मशीन होती है, स्कैनर बोलते हैं उसको, ठीक है, उस इसके ऊपर पेज रखते हैं और वो स्कैन करता है और कंप्यूटर में चला जाता है, ठीक है।
किस आ, किस स्टोरेज मीडियम में स्टोर की जाने वाली डेटा की अधिकतम मात्रा को क्या कहते हैं? ठीक है, किसी स्टोरेज मीडियम में कोई डिवाइस है, जैसे मान लो सीडी है, ठीक है, कोई डिस्क है, उसमें जो हम डेटा स्टोर करते हैं, ठीक है, उसमें सबसे ज़्यादा जो डाटा डेटा स्टोर किया जाता है उसकी क्षमता को क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं स्टोरेज क्षमता, कि उसकी इतनी स्टोरेज कैपेसिटी है, स्टोरेज क्षमता है। निम्न में से कौन सा प्रिंटर पेज प्रिंटर, इनमें से कौन सा पेज प्रिंटर है? वो है लेज़र प्रिंटर, ठीक है। किसी मॉनिटर का रिफ्रेश रेट किस किसी इकाई में मापते हैं? जो मॉनिटर का रिफ्रेश रेट होते हैं वो किस यूनिट में मापते हैं? वो हर्ट्ज में मापते हैं। एक समय एक समय में एक से अधिक ऑपरेटिंग सिस्टम, एक समय में एक से अधिक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, यहाँ पे होगा एप्लीकेशन, ठीक है। एक समय में एक से अधिक एप्लीकेशन चलाने वाले कंप्यूटर की क्षमता को क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं मल्टीटास्किंग। ये क्या करता है? एक से ज़्यादा एप्लीकेशन एक टाइम में चला सकता है, ठीक है, रन कर सकता है। पहले से पहले से ऑन कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने को क्या कहते हैं? जो पहले से कंप्यूटर ऑन हो उसको जब हम रीस्टार्ट करते हैं उसको क्या बोलते हैं? वार्म बूटिंग बोलते हैं, warm booting. Dash program dash program operating system को मेन मेमोरी में लोड करता है। कौन सा प्रोग्राम है जो जो ऑपरेटिंग सिस्टम को मेन मेमोरी में लोड करता है? वो है बूट रिकॉर्ड। बूट रिकॉर्ड एक प्रोग्राम प्रोग्राम है जो बायोस पे होता है, ठीक है। बायोस को बोलते हैं बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, ठीक है। बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम में एक प्रोग्राम होता है बूट रिकॉर्ड जो ऑपरेटिंग सिस्टम को मेन मेमोरी में लोड करता है। गूगल द्वारा बनाया गया मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? गूगल ने कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया है? वो है एंड्रॉयड। सी भाषा में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम लिखा गया है? जो सी लैंग्वेज है उसमें कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम लिखा गया है? वो है यूनिक्स। यूनिक्स का पूर्ण रूप क्या है? वो है अनिप्लेक्स इंफॉर्मेशन कंप्यूटर सिस्टम, ठीक है। डॉस डॉस का पूर्ण रूप क्या है? जो डॉस है इसका पूर्ण रूप क्या है? वो है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। सीपीयू का सीपीयू तथा पेरिफेरल के मध्य कम्युनिकेशन लाइन को क्या कहते हैं? जैसे ये सीपीयू है, ठीक है, पेरिफेरल वो डिवाइसेस होते हैं जो सीपीयू के साथ कनेक्ट होते हैं, जैसे प्रिंटर हो गया, प्रिंटर लगा होता है सीपीयू के साथ, कीबोर्ड लगा होता है, माउस लगा होता है, मॉनिटर लगा होता है, इनको बोलते हैं पेरिफेरल, ठीक है। पेरिफेरल जो सीपीयू के साथ किस कम्युनिकेशन लाइन के वायर के थ्रू थ्रू वो कनेक्ट होते हैं उनको क्या बोलते हैं? वायर को बस बोलते हैं, ठीक है, बस बोलते हैं, बस के थ्रू कनेक्ट होते हैं।
इंस्ट्रक्शन साइकिल में होने वाली घटनाओं के क्रम में पहला साइकिल कौन सा होता है, ठीक है, वो होता है फेच साइकिल। कंप्यूटर में जब डेटा डालते हैं सबसे पहले किस वर्किंग मेमोरी में जाता है? जब हम कंप्यूटर में डेटा डालते हैं वो सबसे पहले कहाँ जाता है? वो रैम में जाता है। कंप्यूटर का वह भाग जो गणित संबंधी गणनाएँ करता है, कंप्यूटर का वो कौन सा भाग है जो गणित संबंधी गणनाएँ करता है, जैसे प्लस करता है, माइनस करता है, ठीक है, वो कौन सा करता है? ए एल यू करता है, जिसको हम arithmetic and logic unit, logical unit बोलते हैं, ठीक है। सीपीयू में उपस्थित, सीपीयू में उपस्थित जो आंतरिक सीपीयू में जो आंतरिक मेमोरी होती है वो क्या होती है, वास्तव में क्या होती है? वो रजिस्टर का समूह होते हैं, बहुत सारे रजिस्टर मिला के एक मेमोरी बनती है सीपीयू में, ठीक है। सर्वप्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर, ठीक है, सर्वप्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एनिएक किसने डिज़ाइन किया था? जो सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर जो बना था वो कौन सा था? वो एनिएक था, ठीक है, एनिएक था। वो किसने डिज़ाइन किया था? वो जे प्रेसप ने किया था, ठीक है, प्रेसप ने, जे प्रेसप ने। एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर की विशेषताओं को संपूर्ण रूप से क्या कहते हैं, ठीक है। एनालॉग जो कंप्यूटर जिसमें दोनों को ये हो, क्वालिटी हो, एनालॉग भी हो डिजिटल भी हो, उसको क्या कहते हैं? उसको हाइब्रिड कंप्यूटर बोलते हैं, ठीक है। डिजिटल घड़ियों, डिजिटल घड़ियों में किस तरह का कंप्यूटर का प्रयोग होता है? जो डिजिटल घड़ियाँ होती हैं उसमें किस तरह कहाँ के कंप्यूटर का प्रयोग होता है? वो होता है एम्बेडेड कंप्यूटर। आईबीएम का पूर्ण रूप क्या है? जो आईबीएम है इसका पूर्ण रूप क्या है? वो है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, ठीक है। आईबीएम की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। आधुनिक कंप्यूटर के जनक कौन है? जो आधुनिक कंप्यूटर थे, ठीक है, उसके जन्म कौन थे? वो चार्ल्स बेबेज, ठीक है, मॉडर्न कंप्यूटर बोल सकते हैं इसको। कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा होता है? वो होता है सीपीयू, ठीक है। सीपीयू कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है, जिसको हम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। पहला पहला पोर्टेबल कंप्यूटर किसने बनाया था? ठीक है, पहला पोर्टेबल कंप्यूटर किसने बनाया था? वो एडम असबॉर्न ने बनाया था, ठीक है। पोर्टेबल कंप्यूटर हो गया जिसको हम एक जगह से दूसरी जगह उठा के उठा के ले जा सकते हैं, जैसे लैपटॉप हो गया। कंप्यूटर कंप्यूटर एप्लीकेशन को बनाने के लिए डीवीएमएस का पूर्ण रूप क्या है? जो कंप्यूटर एप्लीकेशन को बनाने के लिए डीवीएमएस यूज़ होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। प्रथम गणन प्रथम गणना यंत्र का क्या नाम है? ठीक है, जो प्रथम गणना यंत्र था, ठीक है, कैलकुलेटिंग फर्स्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस था जो, ठीक है, प्रथम गणना यंत्र, उसको क्या कहते थे? उसको बोलते थे अबैकस।
एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डाटा को इंफॉर्मेशन में बदल, वो कौन सा डिवाइस है जो डेटा को इंफॉर्मेशन में बदलता है, वो है प्रोसेसर। कंप्यूटर की पहली पीढ़ी में कौन सी डिवाइस प्रयोग होते थे? जो कंप्यूटर की पहली पीढ़ी थी, फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, ठीक है, उसमें कौन सी डिवाइस यूज़ होते थे? उसमें होता था वैक्यूम ट्यूब, ठीक है। फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर थे, जो फर्स्ट पीढ़ी के कंप्यूटर थे, उनमें कौन से डिवाइस यूज़ होते थे? वैक्यूम ट्यूब यूज़ होती थी। एनिएक पूर्ण रूप क्या है? जो एनिएक है इसका पूर्ण रूप क्या है? उसका है electronic numerical numerical integrator and computer, ठीक है। ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था, ठीक है, इसको इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल इंटीग्रेटर कंप्यूटर बोलते हैं। कंप्यूटर के आईसी चिप के निर्माण के लिए किसकी आवश्यकता होती है? ठीक है, कंप्यूटर की जो आईसी चिप होती है उसके निर्माण के लिए किसकी आवश्यकता होती है? सिलिकॉन की होती है। कौन सा प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर है? फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर कौन सा है? ठीक है, वो एनिएक है, एनिएक मार्क वन, ठीक है, एनिएक मार्क वन है, ये फर्स्ट पीढ़ी का कंप्यूटर है, मतलब फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर है, ठीक है। प्रोसेस्ड डाटा को क्या कहते हैं? जो डाटा प्रोसेस्ड हो जो चुका होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको आउटपुट बोलते हैं, ठीक है। वह हार्डवेयर डिज़ाइन कौन सा होता है जिसको कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं? कंप्यूटर का ब्रेन किसको कहते हैं? सीपीयू को बोलते हैं, ठीक है। वो एक डब्बा लगा होता है ना कंप्यूटर के नीचे, उसको बोलते हैं, जिसको हम, इसकी फुल फॉर्म होती है कि central processing unit. Digital computer का कार्य पद्धति का सिद्धांत क्या है? डिजिटल कंप्यूटर की आ, किस पे काम करता है? गणना एवं तर्क, ठीक है, लॉजिक पे काम करता है, ठीक है, लॉजिक पे, ठीक है, लॉजिक पे काम करता है डिजिटल कंप्यूटर। इंटरनेट से जोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जो इंटरनेट से जोड़ने की प्रक्रिया होती है उसको क्या बोलते हैं? लॉगिन बोलते हैं, ठीक है, लॉगिन। रजिस्टर किस प्रकार के बिट का एक छोटा समूह होता है? रजिस्टर किस प्रकार के बिट का एक छोटा समूह है? रैम का होता है, ठीक है, रैम, जैसे रैम बड़ी होती है और रजिस्टर छोटे छोटे होते हैं, ठीक है। कंप्यूटर कंप्यूटर के प्रोग्राम में किस एरर को, किसी एरर को क्या कहते हैं? कंप्यूटर के प्रोग्राम में किसी एरर को क्या बोलते हैं? बग बोलते हैं। सबसे पहले किस भाषा का प्रयोग करते हुए कंप्यूटर का पहला प्रोग्राम बनाया गया था? ठीक है, सबसे पहले जो कंप्यूटर का प्रोग्राम बनाया गया था वो किस भाषा में बनाया गया था? वो मशीन लैंग्वेज में बनाया गया था, मशीन भाषा में, ठीक है। सी भाषा मतलब सी भाषा मतलब सी लैंग्वेज का आविष्कार किसने किया था? वो किया था डेनिस रिची ने। ऐसा कंप्यूटर प्रणाली जिसके दो या दो से अधिक सीपीयू हो उसे क्या कहते हैं? ठीक है, ऐसी कंप्यूटर प्रणाली जिसके दो या दो से अधिक सीपीयू हो उसको क्या बोलते हैं? मल्टी प्रोसेसर बोलते हैं।
प्रिंट करने के लिए कौन सा मेन्यू सिलेक्ट किया जाता है, ठीक है। अगर प्रिंट अगर प्रिंट करना हो तो कौन सा मेन्यू सिलेक्ट किया जाता है, फाइल मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है। मूल स्रोत में किस बिन डेस्टिनेशन पर कॉपी करके डाटा का संरक्षण करना क्या कहलाता है, ठीक है। मूल स्रोत से किसी बिन डेस्टिनेशन पर कॉपी करके डाटा के संरक्षण को क्या बोलते हैं, बैकअप बोलते हैं, ठीक है। कंप्यूटर में कंप्यूटर में जाने वाले डाटा को क्या कहते हैं, ठीक है। कंप्यूटर में जो हम कंप्यूटर में डाटा डालते हैं, जैसे हम कोई पेज लिखते हैं कंप्यूटर पे, ठीक है, कीबोर्ड से हम टाइप करते हैं तो पेज पे यहाँ पे लिखा हुआ आता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इनपुट बोलते हैं। कंप्यूटर में इनपुट और आउटपुट में रूपांतरित किसके द्वारा किया जाता है, जैसे इनपुट हम कंप्यूटर में डालते हैं, ठीक है, इनपुट डालते हैं और ठीक है बाद में पेज पे प्रिंट भी कर सकते हैं, उसको हम आउटपुट बोलते हैं, ठीक है। कंप्यूटर में हम क्या करते हैं, टाइप करते हैं, तो टाइप करने से क्या होता है, उसमें लिखा जाता है, वो उसको इनपुट बोलते हैं। जैसे हम पेज कोई प्रिंट करते हैं तो पेज पे प्रिंट होता है, उसको हम आउटपुट बोलते हैं। और ये कौन करता है, ये सीपीयू करता है, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं इसको। विंडो टेन में वन ड्राइव क्या होता है, विंडो टेन होती है उसमें वन ड्राइव क्या होता है, वो क्लाउड स्टोरेज होती है, ठीक है, क्लाउड स्टोरेज होती है। डीपीआई का पूर्ण रूप क्या है, डीपीआई का पूर्ण रूप क्या है, डॉट पर इंच, ठीक है। डीपीआई का क्या है, डॉट पर इंच, ठीक है, डॉट पर इंच, ठीक है। हार्ड हाई स्पीड मेमोरी किसे कहते हैं, जो हाई स्पीड मेमोरी होती है, इस कैशे मेमोरी को हाई स्पीड मेमोरी कहते हैं। निर्देशकों का सेट जो एक कंप्यूटर को उसका कार्य बताता है उसे क्या कहते हैं, ठीक है। इंस्ट्रक्शन और निर्देश का, निर्देशकों का मतलब इंस्ट्रक्शन, ठीक है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, ठीक है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, ठीक है, इंग्लिश में बोल सकते हैं सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, जो कंप्यूटर को बताता है कि करना क्या है उसको क्या बोलते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं। सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को क्या बोलते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं, प्रोग्राम, ठीक है। निर्देशकों का सेट जो एक कंप्यूटर को बताता है कि निर्देश हो गया कि वहाँ पे लिखा होता है निर्देश, आज्ञा देना, ठीक है, लिखा होता है कि कंप्यूटर को क्या करना है, जो वो जो ग्रुप होता है निर्देशकों का उसको बोलते हैं प्रोग्राम। एलसीडी का पूर्ण रूप क्या है, एलसीडी का पूर्ण रूप क्या है, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। कोड किए गए निर्देशों की सूची को क्या कहते हैं, ठीक है, कोड किए गए निर्देश, निर्देश हो गया हुक्म देना, ठीक है, आप ऐसे लिख सकते हो कि कोड किए गए निर्देश, ठीक है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, इंग्लिश में सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को क्या बोलते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं। तो हिंदी में कोड किए गए निर्देश, ठीक है, उनको क्या बोलते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं। किसी भी प्रोग्राम में बग बग तो बग को क्या कह बग को क्या कहते हैं, ठीक है, कोई भी प्रोग्राम हो उसमें बग बग किसको बोलते हैं, बग एरर को बोलते हैं। किसी प्रोग्राम में अगर कोई एरर हो उसको क्या बोलते हैं, बग बोलते हैं, त्रुटि भी बोलते हैं, ठीक है। इंस्ट्रक्शन, ठीक है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को क्या कहते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं।
कौन सा को, कौन असेंबली भाषा को मशीन भाषा में बदलता है? कौन सा, कौन है जो असेंबली लैंग भाषा को, असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में बदलता है? वो है असेंबलर बोलते हैं उसको, ठीक है। टच स्क्रीन किस तरह का डिवाइस है? टच स्क्रीन किस तरह का डिवाइस है? इनपुट डिवाइस है, ठीक है। जैसे हम कोई टच स्क्रीन है, हम इस पर टच करते हैं, ठीक है, हम लोग को ए लिखना हो, हमने टच किया ए पे तो अंदर लिख जाता है ना ए, इन इनपुट करते हैं इसका, इसको इनपुट डिवाइस बोलते हैं क्योंकि ये इन कर देता है डाटा डाटा को। लैन के केंद्रीय कंप्यूटर को क्या कहते हैं, ठीक है। लैन, एक लैन होता है ना जो आ, उसका जो केंद्रीय सेंट्रल कंप्यूटर, सबसे मेन कंप्यूटर होता है, उसको क्या बोलते हैं? सर्वर बोलते हैं। लैन का फुल फॉर्म क्या होता है? लैन का पूर्ण रूप क्या है? वो है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, local area network. Dot matrix का क्या, डॉट मैट्रिक्स क्या है, ठीक है, डॉट मैट्रिक्स क्या है, क्या है? वो है प्रिंटर है, ठीक है। कौन कौन सा डिवाइस एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित कर, कौन सा डिवाइस है जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित करता है? मॉडम है, ठीक है। मॉडम ही एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है और डिजिटल को एनालॉग सिग्नल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, उसको क्या बोलते हैं? सिस्टम सॉफ्टवेयर बोलते हैं। हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम का आधार क्या है? जो हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम होता है, ठीक है, उसका आधार क्या है? उसका है वो सिक्सटीन तक उसमें नंबर होते हैं, ठीक है, सिक्सटीन तक उसमें क्या होते हैं? नंबर होते हैं। M S Word, M S Word में वर्ड काउंट करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? जो एम एस वर्ड होता है, ठीक है, एम एस वर्ड में जैसे हम वर्ड टाइप करते हैं, ठीक है, कुछ भी लिखा हुआ है हमने, एक वर्ड लिखा, फिर दूसरा वर्ड लिखा, तीन, तीसरा वर्ड लिखा, अगर हमने हम अगर हमें पता लगाना होगा कि हमने कितने वर्ड टाइप किए, ठीक है, वो तो हम कंट्रोल शिफ्ट जी दबा के पता लगा सकते हैं। दो या दो से दो या दो से अधिक फाइलों को सिलेक्ट करने के लिए किस की का प्रयोग किया जाता है? वो कंट्रोल की का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। फाइल फाइल को रीनेम करने के लिए किस फंक्शन का प्रयोग किया जाता है? फाइल को रीनेम करने के लिए किस फंक्शन का प्रयोग किया जाता है? एफ टू का। प्रोटोकॉल किसका समूह होता है? प्रोटोकॉल किसका समूह होता है? रूल्स का समूह होता है, ठीक है। VGA videographic array, videographic array cable में कितने पिन होते हैं? वीडियोग्राफिक अरे जो केबल होती है उसमें कितने पिन होते हैं? पंद्रह पिन होते हैं।
एच डी एम आई में एच डी का पूर्ण रूप क्या है? एच डी एम आई में एच डी का पूर्ण रूप क्या है? High definition. Excel Excel 2019 के अ-, अंतिम सेल का एड्रेस क्या होता है? जो एक्सेल 2019 है उसमें जो अंतिम सेल होता है उसका एड्रेस क्या होता है? वो ये होता है। हॉटस्पॉट, हॉटस्पॉट कनेक्टिविटी के लिए किसकी आवश्यकता होती है? ठीक है, हॉटस्पॉट कनेक्टिविटी के लिए किसकी आवश्यकता होती है? वाईफाई की होती है। क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म का उदाहरण है, क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म का उदाहरण क्या है? Dropbox, Google Drive, Microsoft OneDrive. W W W की फुल फॉर्म क्या है? डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, एक और डब्ल्यू है यहाँ पे, कम डब्ल्यू, चार डब्ल्यू है यहाँ पे, डब्ल्यू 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 ऐसे, ठीक है। डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म है, ठीक है। डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म क्या है? World, world, world wide web, ठीक है, world wide web. Windows shutdown की शॉर्टकट कुंजी क्या है? Alt F four. निम्नलिखित में से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? इनमें से कौन सा है जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? वो है विंडो, विंडो टेन ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ठीक है। विंडो टेन क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। विंडो शटडाउन की शॉर्टकट कुंजी क्या है? जो विंडो को शटडाउन करने के लिए जो शॉर्टकट की है वो क्या है? Alt F four. कौन सा, कौन सा सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है? कौन सा है वो जो सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है? वो DOS, disk operating system. Operating system की बूटिंग का क्या मतलब है? जो ऑपरेटिंग सिस्टम में जो हम बूटिंग का यूज़ करते हैं वर्ड, उसका क्या मतलब होता है? वो है रीस्टार्ट करना कंप्यूटर को। ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस जो कागज़ पर पेंसिल द्वारा लिखी गई जानकारी स्कैन और रीड कर सकता है, ठीक है। जो ऑप्टिकल इनपुट वो डिवाइस जो जैसे हमने कागज़ पे कुछ लिखा हुआ है, मगर अब हम उस डिवाइस को इसके साथ कागज़ के साथ टच करेंगे और वो क्या करता है, वो सारा पढ़ लेगा कि क्या लिखा हुआ है। उसको हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं ओ एम आर, ठीक है, ओ एम आर बोलते हैं उसको, ठीक है। कौन सा डिवाइस डेटा और प्रोग्राम के बीच अंतर समझ सकता है? ठीक है, कौन सा डिवाइस है जो डेटा और प्रोग्राम के बीच अंतर समझ सकता है? वो है माइक्रो प्रोसेसर। कौन सा डिवाइस, हाँ ये हो गया।
मेमोरी, मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? स्टोरेज से, ठीक है। मेमोरी में क्या करते हैं हम? डाटा स्टोरेज स्टोर करते हैं। कंप्यूटर के शब्दकोश में सीडी अक्षरों का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? जो कंप्यूटर का शब्दकोश है उसमें सीडी हम किसके लिए यूज़ करते हैं? यह है कंपैक्ट डिस्क, ठीक है, कंपैक्ट डिस्क के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे डिस्क आती है जिसमें हम डाटा रिकॉर्ड करते हैं उसके लिए सीडी, कंपैक्ट डिस्क। फ्लैश क्या है? फ्लैश किसको बोलते हैं हम? रैम को बोलते हैं। रैम को हम रैंडम एक्सेस मेमोरी भी बोलते हैं। फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध है? फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी है? एक्सटर्नल मेमोरी है। कंप्यूटर के जिस भाग में डेटा या प्रोग्राम रखे जाते हैं उसे क्या कहते हैं? कंप्यूटर के जिस भाग में डेटा और प्रोग्राम रखे जाते हैं उसको क्या बोलते हैं? मेमोरी बोलते हैं। सबसे फास्ट कंप्यूटर कौन सा है? वो कौन सा है? Super computer. Super super computer कौन सा है? वो सबसे फास्ट कंप्यूटर है। सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में जो कॉपी करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जो सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में कॉपी करने के लिए प्रक्रिया को क्या कहते हैं? गलत लिखा। सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को कॉपी करने के लिए क्या कहते हैं? इंस्टॉलेशन बोलते हैं। एक प्रकार की स्थायी मेमोरी है जो स्टार्टअप के लिए ज़रूरी इंस्ट्रक्शन को होल्ड करती है और पावर बंद होने पर ये इरेज नहीं होती, ठीक है। एक प्रकार की स्थायी मेमोरी है जो स्टार्टअप के लिए ज़रूरी इंस्ट्रक्शन को होल्ड करती है और पावर बंद होने पर इसे इरेज नहीं करती। वो कौन सी है? रोम है, ठीक है। उसको बोलते हैं हम रीड ओनली मेमोरी, ठीक है, read only memory. Computer data data gather करता है, उसका अर्थ क्या है कि वह यू, यूज़र को डाटा डैश करने देता है, देते हैं, इनपुट करने देता है, ठीक है। डेस्कटॉप पर समय और दिनांक कहाँ पर दिखाई देती है? जो डेस्कटॉप होता है उस पर हमें डेट और टाइम कहाँ पे दिखाई देता है? वो टास्क बार बोलते हैं उसको। सीडी को कंपैक्ट इसके अलावा किस नाम से जाना जाता है? सीडी को कंपैक्ट के नाम से जाना जाता है और इसके अलावा किस नाम से जाना जाता है? ऑप्टिकल डिस्क के। हार्ड डिस्क ड्राइव को स्टोरेज माना जाता है। हार्ड डिस्क ड्राइव होती है जो, उसको स्टोरेज मान नॉन वोलेटाइल स्टोरेज माना जाता है उसको, ठीक है। निम्नलिखित में से स्लाइड शो के लिए शॉर्टकट की क्या है? जो निम्नलिखित में से जो स्लाइड शो होते हैं, जैसे पावर पॉइंट में स्लाइड शो होते हैं, उसके लिए शॉर्टकट की क्या है? वो है एफ फाइव, ठीक है, एफ फाइव। कौन सा कंप्यूटर वायरस आपके द्वारा कंप्यूटर पर किए गए हर मूवमेंट को रिकॉर्ड करता है? जैसे आप कंप्यूटर पे कोई भी काम कर रहे हो और उस हर एक मूवमेंट को जो रिकॉर्ड करता है उसको क्या बोलते हैं? की लॉगर बोलते हैं उसके, उसको की लॉगर।
आईएसडीएन का पूर्ण रूप क्या है? जो आईएसडीएन का पूर्ण रूप क्या है? Integrated service digital network. सभी सोर्स कोड को मशीन कोड में कौन परिवर्तित करता है? वो कंपाइलर करता है, ठीक है। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम शुरू करने से संबंधित है, ठीक है। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो शुरू करने से संबंधित है? वो बूटिंग है। स्टिल इमेज में मूवमेंट बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, ठीक है। जो स्टिल इमेज होती है, जैसे कोई इमेज है उसको मूवमेंट मूव करते हुए दिखाना है, उसके लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? वो एनिमेशन का, ठीक है। स्प्रेड स्प्रेडशीट के प्रत्येक बॉक्स को क्या कहते हैं? जो स्प्रेडशीट होती है, ठीक है, ऐसे होती है स्प्रेडशीट, ऐसे बॉक्स बने होते हैं, ऐसे ऐसे जैसे एक्सेल है ऐसे, ठीक है। जो इसमें एक बॉक्स होता है इसको क्या बोलते हैं? सेल बोलते हैं। किसको स्क्रीन पर लिखने के लिए टेबलेट पीसी द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। स्क्रीन पर लिखने के लिए किसको टेबलेट पीसी, कौन टेबलेट और पीसी द्वारा किसका इस्तेमाल किया जाता है? वो है स्टाइल्स, ठीक है, स्टाइल्स का। कौन सा कंप्यूटर नेटवर्क है जो एक शहर शहर एक शहर या, ठीक है, यहाँ पे यहाँ है, यहाँ एक बड़े परिसर में फैला होता है। कौन सा कंप्यूटर नेटवर्क है नेटवर्क है जो एक शहर या एक बड़े परिसर में फैला होता है, ठीक है, यहाँ है, यहाँ पे वो कौन सा मैन है, जिसको हम मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क बोलते हैं, ठीक है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क बोलते हैं। कौन सा संचार मोड बायडायरेक्शनल डाटा ट्रांसमिशन प्रदान करता है? कौन सा जो संचार मोड है जो बायडायरेक्शनल डाटा ट्रांसफ़र करता है, मतलब दोनों तरफ डाटा ट्रांसफ़र करता है, वो हाफ डुप्लेक्स है और फुल डुप्लेक्स है। व्यक्तियों द्वारा उनकी पहचान को गलत बताकर गोपनीय जानकारी जानकारी प्राप्त करने का प्रयास को क्या कहते हैं? उसको फिशिंग बोलते हैं। एक कंप्यूटर के भीतर वो मार्ग जो हार्डवेयर घटकों के बीच डाटा वहन करता है उसे क्या कहते हैं, ठीक है। जैसे एक कंप्यूटर के बीच, जैसे एक कंप्यूटर है उसके बीच में जैसे एक एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक जो डाटा ट्रांसफ़र होता है उसको क्या कहते हैं? वो डाटा बस के थ्रू होता है, ठीक है, डाटा बस के थ्रू होता है। एम I D I का पूर्ण रूप क्या है? जो एम I D I है इसका पूर्ण रूप क्या है? Music musical instrument digital interface, ठीक है। क्विक क्विक एक्सेस टूल बार का कौन सा बटन रीसेट कमांड और एक्टिविटीज़ एक्टिविटीज़ कैंसिल करने में अनुमति देता है, ठीक है। Quick access quick access tool bar का कौन सा बटन है जो हमें रीसेट करने की और एक्टिविटीज़ एक्टिविटीज़ को कैंसिल करने की अनुमति देता है। जैसे आपने एक स्क्रीन पे कुछ लिख दिया, ठीक है, लिख दिया ऐसे, ठीक है, अगर आप चाहते हो कि आपने गलत लिख दिया, ये नहीं लिखना था, ठीक है, तो आप कौन सी कौन सी कमांड है वो अंडू अंडू प्रेस करोगे तो ये हट जाएगा वहाँ से, ठीक है, दोबारा पहले जैसा हो जाएगा। ओएसओ मॉडल में डाटा को एनक्रिप्शन एंड डिस्क्रिप्शन कहाँ होता है, ठीक है, ओएसआई मॉडल होता है उसमें डेटा का एनक्रिप्शन और डिस्क्रिप्शन कहाँ होता है, वो कहाँ होता है, प्रेजेंटेशन लेयर में होता है, प्रेजेंटेशन लेयर होती है वहाँ पे होता है। आईएसपी का संक्षिप्त रूप क्या है, आईएसपी का संक्षिप्त रूप क्या है, वो है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है। इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कौन कौन से होते हैं, जैसे आप किस कौन सी कंपनी का नेट ले रहे हो, जैसे एयरटेल हो गया, वोडाफोन हो गया, इन इनका नेट यूज़ करते हो ना, ये जो ये ये हमें इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड प्रोवाइड करते हैं, तो इनको बोलते हैं इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। हेक्साडेसिमल संख्या प्रणाली प्रतीक डैश और डैश प्रतिनिधित्व करती है। जो हेक्साडेसिमल संख्या संख्या प्रणाली है इसमें क्या होता है, इसमें ज़ीरो से नाइन तक डिजिट होते हैं, ठीक है, one two three four nine, ठीक है, ज़ीरो से नाइन तक होते हैं, और ए से एफ तक अल्फ़ाबेट होते हैं। कौन सी टेक्नोल कौन सी टेक्नोलॉजी बोले गए शब्दों को कैप्चर करती है और उनको एक वाक्य के रूप में परिवर्तित करती है जिन्हें कंप्यूटर समझ सकता है और उन पर प्रति प्रतिक्रिया दे सकता है, ठीक है। वो कौन सी टेक्नोलॉजी है जो बोले हुए शब्दों को समझती है और बाद में एक वाक्य के रूप में उनको बदल देती है और जिनको कंप्यूटर समझ सकता है, वो कौन सी है, ऑटोमेटिक स्पीच रिकग्निशन, ठीक है, ऑटोमेटिक स्पीच रिकग्निशन, जिसको हम ए एस आर के नाम से डिनोट करते हैं। सीपीयू, ठीक है, सीपीयू, सीपीयू और इनपुट आउटपुट के बीच सिग्नल की मूवमेंट को कौन नियंत्रित करता है, ठीक है। जैसे सीपीयू है उसके साथ इनपुट डिवाइस लगा होता है, कीबोर्ड, माउस लगा होता है, ठीक है, इनके बीच सिग्नल को कौन नियंत्रित करता है, वो कंट्रोल यूनिट करती है, ठीक है, control unit, control unit, control unit, ठीक है। हम्म। प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग कौन से होते हैं, जो प्रोसेसर होता है इसके तीन मुख्य भाग कौन से होते हैं, एक होता है A L U, arithmetic and logical unit, ठीक है, ये प्लस माइनस ऐसे ऑपरेशन परफॉर्म करता है। कंट्रोल यूनिट, ठीक है, कंट्रोल यूनिट होता है, और एक रजिस्टर होता है जो स्टोरेज के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग कौन से हैं, ये तो बता दिया।
सीपीयू में कंट्रोल मेम कंट्रोल मेमोरी और तीसरी कौन सा यूनिट होती है, ठीक है। सीपीयू होता है, उसमें एक होती है कंट्रोल यूनिट, एक मेमोरी होती है और तीसरी कौन सी यूनिट होती है, वो एएलयू होती है, ठीक है, जिसको हम अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट बोलते हैं। ये प्लस माइनस ऐसे ऑपरेशन परफॉर्म करती है। किस, किसी डॉक्यूमेंट में के बॉटम में जाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, किसी डॉक्यूमेंट के बॉटम में जाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, जैसे कोई डॉक्यूमेंट है, ठीक है, लिखा हुआ है, इसके एंड में जाना होगा नीचे, तो किसका प्रयोग किया किया जाता है, कंट्रोल प्लस एंड की का। मल्टी प्रोसेसिंग डैश द्वारा होती है, जो मल्टी प्रोसेसिंग होती है किसके द्वारा होती है, एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा होती है। कौन सी तकनीक इलेक्ट्रिकल सिग्नल को ऑप्टिकल सिग्नल में बदलती है, कौन सी तकनीक है जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल को ऑप्टिकल सिग्नल में बदलती है, वो है फाइबर ऑप्टिक्स। किसे डेकोरेटिव टेक्स्ट कहा जाता है, जिसके एक डॉक्यूमेंट में जोड़ा जा, जा, जा सकता है, ठीक है, किसको डेकोरेटिव टेक्स्ट कहा जाता है, जिसे एक डॉक्यूमेंट में जोड़ा जा सकता है, उसको बोलते हैं word art, word art. H T T P की फुल फॉर्म क्या है, एच टी टी पी की फुल फॉर्म क्या है, hyper text transfer protocol. G U I किसके लिए उपयुक्त होता है, जी यू आई का फुल फॉर्म क्या है, पूर्ण रूप क्या है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। एक किलोबाइट कितने बाइट के बराबर होता है, एक किलोबाइट कितने बाइट के बराबर होता है, one zero two four byte के बराबर होता है। सिम का पूर्ण रूप क्या है, उसका सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, ठीक है, आइडेंटिफिकेशन भी बोलते हैं, सब सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, ठीक है, जो सिम आप मोबाइल फ़ोन में यूज़ करते हैं। फॉर्ट्रन एक साइंटिफिक प्रोग्राम है जिसका प्रयोग कहाँ पर होता है, फॉर्ट्रन एक साइंटिफिक प्रोग्राम है, इसका प्रयोग कहाँ पर होता है, फार्मूला ट्रांसलेशन साइंटिफिक एप्लीकेशन में, ठीक है, फार्मूला ट्रांसलेशन और साइंटिफिक एप्लीकेशन, इसका साइंटिफिक एप्लीकेशन के लिए आ, प्रयोग होता है, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या है, इसकी फुल फॉर्म क्या है, फार्मूला ट्रांसलेशन साइंटिफिक एप्लीकेशन, ठीक है। एक प्रोग्राम जो वेबसाइट को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसे क्या कहते हैं, ठीक है, एक प्रोग्राम जो वेबसाइट को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसे क्या बोलते हैं, ब्राउज़र बोलते हैं। डीपीआई का पूर्ण रूप क्या होता है, डीपीआई का पूर्ण रूप क्या होता है, डॉट पर इंच। जब किसी डॉक्यूमेंट पर काम करते हैं तो डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहाँ पर जाता है, ठीक है, जब हम किसी डॉक्यूमेंट पे काम करते हैं तो वो कहाँ पे जाता है, वो रैम में जाता है, जिसको हम रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। बिजली बंद होने पर जो स्टोरेज आपका डाटा रखती है उसको क्या कहते हैं, जब बिजली बंद हो जाती है तो जहाँ पे हमारा कंप्यूटर का डाटा स्टोर हो जाता है उसको क्या होता है, नॉन वोलेटाइल स्टोरेज, ठीक है, नॉन वोलेटाइल स्टोरेज बोलते हैं उसको, जैसे हार्ड डिस्क।